नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर प्रताप चौहान आज आपके लिए लेकर आया हूँ एक विशेष टॉपिक जिसका नाम है डायबिटीज़। इस पर हमने पहले भी बहुत सारी वीडियोस बनाई हैं और हम बार बार आपको ये समझाते रहते हैं कि यदि आप डायबिटीज़ से पीड़ित हैं तो अपने मन में ऐसा कुछ मत मान लीजिए कि अब आपको पूरी लाइफ जो है दवाइयाँ खानी पड़ेंगी। रोग को समझने की आवश्यकता है और रोग को समझ करके उसका जो रूट कॉज है उसको ट्रीट करने की आवश्यकता है और यही हम आपके साथ शेयर करते हैं। आज का जो विषय है थोड़ा सा उसमें मैं डिस्क्राइब करूंगा कि आम तौर पर जो रोगी डायबिटीज़ के होते हैं वो दो कैटेगरीज में उनको डिवाइड किया जाता है। नंबर 1 होता है type 1 diabetes. Type 1 diabetes जो लिटरली जिसको हम मॉडर्न साइंस की दृष्टि से देखें उसमें इंसुलिन का प्रोडक्शन होता ही नहीं है, तो बाहर से आपको इंसुलिन का इंजेक्शन लगाना पड़ता है। आम तौर पर यंग एज में होती है और आम तौर पर ये कहा जाता है कि कुछ जीन्स हमारी फॉल्टी हो जाती है जिसके कारण पेनक्रियाज काम करना बंद कर देता है। हालांकि आयुर्वेद में हम जो रोगों को देखते हैं या उनकी जब चिकित्सा करते हैं तो हमारी दृष्टिकोण अलग होता है हमारा। वहाँ हम ये देखने की कोशिश करते हैं कि रूट कॉज में क्या है, कौन से दोष का प्रकोप है, रोगी जो है वो किस प्रकार का है, वो कृश है, थिन है या वो मोटा है, वो स्थूल है, या इसके अलावा हम उनके धातुओं की स्थिति देखते हैं, अग्नि की स्थिति देखते हैं, मन की स्थिति देखते हैं, इमोशनल लेवल पर क्या चल रहा है, सोशल लेवल पर क्या चल रहा है, बहुत सारी चीज़ें हम देखते हैं। तो टाइप 1 के भी पेशेंट हमारे पास आते हैं, जो इंसुलिन लगा रहे हैं वो भी हमारे पास आते हैं, लेकिन जैसा मैं बार बार कहता हूँ हर पेशेंट यूनिक है। दूसरी जो डायबिटीज़ है जिसको हम कहते हैं Type 2 Diabetes, ये आम तौर पर एक लाइफस्टाइल डिसऑर्डर है। हम आयुर्वेद में भी इसको मानते हैं कि जो लोग बहुत सेडेंटरी होते हैं, जिनका शरीर में जो है स्थूल अधिक है, मोटे होते हैं, आमतौर पर उन्हीं को ये होती है। लाइफस्टाइल उनका बहुत गड़बड़ होता है, एक्सरसाइज नहीं करते, दिन भर बैठे रहने का काम है या गरिष्ठ भोजन का सेवन करते हैं। तो वहाँ पर ये क्या होता है कि बॉडी में जब कोई भी चीज़ अधिक मात्रा में जाती है, ख़ास तौर से भोजन हम अधिक जब करते हैं, तो वो हमारी बॉडी में पूरा प्रोसेस नहीं होता है, पाचन नहीं होता है, आम बनता है, आम जा कर के जमा होता है, जिससे कि हमारी चैनल्स, हमारे स्रोतस ब्लॉक हो जाते हैं और जो इंसुलिन निकल करके बॉडी में रिलीज़ होना चाहिए वो बॉडी में रिलीज़ नहीं हो पाता है, वो उसको बॉडी यूटिलाइज नहीं कर पाती। प्रोडक्शन हो रहा है लेकिन यूटिलाइजेशन नहीं है उसका, जिसको कि आज की भाषा में कहते हैं इंसुलिन रेजिस्टेंस हो जाता है। तो ये सारी चीज़ें हम जब आपकी चिकित्सा करते हैं तो हम समझने के बाद ही आपको जो है उपचार बताते हैं। और जीवा के जो एक्सपर्ट सर्टिफाइड आयुर्वेदिक डॉक्टर्स हैं वो आपसे कंसल्ट करते हैं। फिर उसके बाद एक पूरा एक संप्राप्ति पैथोजेनेसिस का एक डायग्राम तैयार होता है, उसके बाद एक चिकित्सा सूत्र बनाया जाता है, फिर उसके बाद प्रिस्क्रिप्शन आपका लिखा जाता है। और जो लोग डायबिटीज़ से पीड़ित हैं उनके लिए तो मैं बार बार ये पहले भी कितनी वीडियोस में मैंने आपको बताया कि हमारा जो DMP programme है, diabetes management programme, बहुत सफल है। 360 डिग्री चारों तरफ से आपके रोग पर अटैक किया जाता है, चाहे वो शारीरिक लेवल पर हो, दोष के लेवल पर हो, अग्नि के लेवल पर हो, मानसिक लेवल पर हो, इमोशनल लेवल पर हो। माइंड वेलबींग कोच हमारे जुड़ते हैं, न्यूट्रिशनिस्ट हमारे जुड़ते हैं, आहार विहार आपका शुद्ध किया जाता है। और मोस्ट इम्पॉर्टेंट जो आपका पर्सनल रूट कॉज है, हर व्यक्ति में रूट कॉज अलग अलग होता है, उस रूट कॉज की चिकित्सा की जाती है। तो Type 1 diabetes हो चाहे Type 2 Diabetes हो, हमारा आयुर्वेद में तरीका यही रहता है कि आपके रोग के मूल कारण को समझ करके उसके अनुसार चिकित्सा की जाती है। तो आप सभी से मैं बार बार एक ही चीज़ कहता हूँ कि JivaAyurveda के जितने भी जो हमारे डॉक्टर्स हैं वो एक्सपर्ट हैं, सर्टिफाइड हैं। हमारे कई सारे प्रोटोकॉल्स हैं जो आज ना केवल भारत में बल्कि पूरे विश्व में काफ़ी प्रसिद्ध हैं। पूरी दुनिया के पेशेंट्स हमारे पास आते हैं। जीवाग्राम हमारे पास एक ऐसी फैसिलिटी है जहां पर आयुर्वेदिक चिकित्सा के साथ साथ बहुत सारी अन्य चिकित्साएं जैसे नेचुरोपैथी है, योग चिकित्सा है, या फिर जो राग चिकित्सा है, आर्ट थेरेपी है, और इसके अलावा जो आयुर्वेद में जिसको हम सत्ववजय चिकित्सा कहते हैं, दैव व्यपाश्रय चिकित्सा जिसको कहते हैं, ये तमाम चीज़ें आपको जीवाग्राम में मिलती हैं। और अब तो हमने कुछ प्रोटोकॉल्स ऐसे क्लिनिक पर भी आपके लिए हम लेकर आए। आपसे केवल इतना निवेदन है कि आप जीवा से जुड़िए। रोग चाहे आपका डायबिटीज़ का है, चाहे कोई भी और कोई क्रॉनिक और पुराना रोग है, आप एक बार अवश्य जीवा में संपर्क करें, हमारे डॉक्टर से प्रॉपर कंसल्टेशन करें, जो कि फ़ोन के माध्यम से भी हो सकती है, वीडियो के माध्यम से भी हो सकती है, और आप हमारे क्लिनिक में जा कर के भी आप फिज़िकली हमारे डॉक्टर से मिल सकते हैं। तो आयुर्वेद से जुड़ने का समय आ गया है और अपने शरीर को, अपने मन को और अपने सूक्ष्म शरीर को आयुर्वेदिक तरीके से स्वस्थ करने का समय आ गया है। तो देर मत कीजिए, हमारे सेहत के नंबर पर डायल करें और जीवा से जुड़ जाएं। मेरी यही कामना है कि आप नेचुरल तरीके से बिना साइड इफ़ेक्ट्स के माध्यम से आप स्वस्थ रहें, सुखी रहें। बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार।